का है। तो चलिए इसको हम एक एनिमेशन से, आप जानते हैं कि आप लोग को हम एनिमेशन देते हैं, तो इसको एनिमेशन से समझिए। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हीरा जो है सबसे कीमती जो है सो आपका जानते हैं जेम्स है, रत्न है, और उसके साथ ही ये सबसे हार्डेस्ट है, सबसे ठोस है, सबसे कड़ा आपको हीरा होता है। तो ये हीरा को इतना हार्ड और इस तरह से बनने में काफी प्रेशर और काफी ऊष्मा की जरूरत होती है, जो हमारे अर्थ के कोर और मेंटल के पास होता है। यहाँ पे ये कोर मेंटल के पास में, अभी आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे होता है। और ये किम्बरलाइट के द्वारा आता है हमारे पृथ्वी पे। और ये किम्बरलाइट के द्वारा आता है कैसे? ज्वालामुखी विस्फोट से। और ये ज्वालामुखी विस्फोट से ये किम्बरलाइट पे आता है। और वैज्ञानिक इसलिए हैरान थे कि ये इतने नीचे से आता है तो ये हीट को ट्रांसपोर्ट करने वाले कौन है। तो इसमें जैसा कि मैंने आपको बताया, ये 200 मिलियन करीब का ये डेटा है। और इस डेटा को जियोडायनेमिक मॉडल से अगर आप देखें इसको, तो उस आधार पे तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। ये आपको जियोडायनेमिक मॉडल है, ये देखिए। तो अब देखिए इसमें बेसिकली मशीन लर्निंग टूल्स और ए आई जियो का यूज किया गया इस सुपर कंप्यूटर में, और उसके आधार पे हम लोग जानते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो जो डेटा था हमारा उस डेटा को इसमें उपयोग किया गया, जिसमें आप देखेंगे तो नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और अफ्रीका के बीच का ये डेटा लिया गया। और इस डेटा से जैसे कि मैंने बताया कि इसमें ये काफी छोटा लेकिन काफी वोल्केनिक इरप्शन होता था जो किम्बरलाइट के माध्यम से आता था। आप जानते ही हैं ये मैग्मा और ज्वालामुखी के कई टाइप जो मैंने आपको पढ़ाया भी है, तो ये सारी चीजें आप हमारे चैनल पे भी देख सकते हैं, ज्वालामुखी। तो इसमें जैसे डिफरेंट टाइप के जो ज्वालामुखी होते हैं उसी में जो सबसे जो इंटेंस होता है, काफी मतलब समझिए कि छोटा होता है लेकिन काफी ये इस तरह का ज्वालामुखी आप देख सकते हैं। जो इस उसमें क्या होता है, ये देखिए इस तरह से इसमें एक किम्बरलाइट निकलता है और ये किम्बरलाइट हीरा जो है यहाँ से आता है, यानी बनता है ये आपको 2900 किलोमीटर नीचे में। और ये अब ये साउथ अफ्रीका में आप देख लीजिए, ये एरिया में आपको ये किम्बरलाइट पाए गए हैं। लेकिन अगर आप ये इस एरिया को देखेंगे तो इसमें अभी एक्टिव ज्वालामुखी नहीं है। तो ये ज्वालामुखी जो है वो तकरीबन 200 मिलियन साल का ये डेटा है, और इस डेटा से आपको ये पता चला कि इस तरह का आपको, और इस तरह का डेटा जैसे कि आप ये देख रहे हैं, तो इस तरह का, इस तरह का इसी में आपको हीरा आता है। तो इसको ये, इसमें ये दो, ये जो जियो डायनेमिक मॉडल है उसको इन्होंने इस तरह का बनाया था। तो ये एक एनिमेशन था।